आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि शत्रूओं को पागल करने का ऐसा कौन सा मंत्र है जिसके दोरा आप अपने शत्रूओं को पराजित कर सकते हैं आप अपने शत्रूओं को पागल कर सकते हैं मगर ध्यान रहे जब भी आप इस मंत्र का प्रेयोग करें तो आप तब ही करें जब आपको आपका शत्रूओं बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा हो और आप लोगों की कोई भी गलती ना हो वो बेवज़े आप लोगों को परे तो सबसे पहले आप लोग किसी भी शनीवार की शाम को इस मंतर का जाप करें मंतर कुछ इस प्रकार है ओम, रीम, क्लीम, एलो, गाप्रडा, भेरवी, मातांगी, त्रिलोक्य, वश्मान्य, स्वाहा ये मंतर है, इस मंतर का आप शनीवार की शाम को जब शुरू करें साथी साथ उसके बाद आप लोग एक चीज का और ध्यान रखें कि जब तक ये मंत्रकाद जाब करेंगे तब तक आप घी का एक दीपक प्रजलित रखें अपने ठीक सामने और उस घी के दीपक में आप गुगल मिलाएं, लोबान मिलाएं, दो लॉंग मिलाएं और दो इलाइची मिलाएं और याद रहे कि दीपक भुजना नहीं चाहिए है ये दीपक तब तक प्रजलित रहना चाहिए है जब तक आप इस मंत्रका जब पूरा ना कर लें उसके बाद जब आपको इसकी सिद्धी प्राप्त हो जाए तो आप इस मंतर का 21 बार जब करें और उस 21 बार जब आप जब करेंगे तो आप अपने शत्रू का भी नाम लीजिए जो आपको बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा हो उसके पश्चात जो भी आपका शत्रू होगा वो तुरंत पागल हो जाएगा और आपको परेशानी नहीं पोचाएगा अभी के लिए बस इतना ही और जादा जानकारी के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद